जो राह संघर्ष की चलता है, जो बंदा राह जो है वो संघर्ष की चलता है, वही मंजिल पर पहुंचता है। और जिसने जंग जो है ना वो रातों से जीती है, जिसने जंग रातों से जीती वही सुबह सूरज बनकर चमकता है। तो देखिए थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं। पहली बात तो वो हेडिंग और टॉपिक और थंबनेल देख ही लिया होगा। जी हाँ, आज बात करने वाले हैं magnetic effect of electric current का सेकंड लेक्चर। ठीक है, पहले लेक्चर में बात करी थी मैग्नेट क्या है, मैग्नेट के अराउंड मैग्नेटिक Field Lines कैसे बनती हैं, मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनती है, इतनी बात करी थी, याद है ना? याद होगा। ठीक है, इतनी बात करने के बाद आज बारी है एक Current Carrying Wire, मेरे साथ बोलिए, Current Carrying Wire कैसे मैग्नेटिक फील्ड दिखाता है, कैसे उस मैग्नेटिक फील्ड को मैग्नेटिक Field Lines के द्वारा शो करता है, उसकी बात करनी है। ठीक है, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे बात करना शुरू करते हैं। मान लो मैंने ले लिया एक इलेक्ट्रिकल, मेरे साथ समझते जाना, बस कंसेप्चुअल है, लॉजिकल है, याद करना पड़ेगा, लेकिन अगर समझ लोगे तो याद करने में ज़्यादा आसानी होगी, और क्या पता जो लोग अच्छे से समझ जाए उनको कभी याद करने की जरूरत ही ना पड़े। ठीक है, ठीक है ना। तो अभी हम पढ़ने जा रहे हैं थ्योरी, लेट्स स्टार्ट। एक Current Carrying इलेक्ट्रिकल वायर है, ठीक है, मैंने क्या करा, अभी करंट कैरिंग नहीं है, अभी खाली एक वायर है। मैंने क्या करा, इसकी जैसी ही बैटरी से लगाया वैसे ही ये करंट कैरिंग बन गया, ये नेगेटिव टर्मिनल, ये पॉजिटिव टर्मिनल। ठीक है, करंट कैसे फ्लो होगा, पॉजिटिव टू नेगेटिव, मतलब ये ऐसे फ्लो होगा। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। एक इलेक्ट्रिकल वायर लिया, बैटरी से जोड़ा, करंट होने लगा फ्लो। अब देखो, अब इस इलेक्ट्रिकल वायर में ये है इलेक्ट्रिकल वायर मेरा, इलेक्ट्रिकल वायर मतलब इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग वायर, मतलब इसके पास कोई रेजिस्टेंस नहीं है, कोई रेजिस्टेंस नहीं है या मिनिमम रेजिस्टेंस हो, तो क्या हो गया, ये क्या हो गया, ये एक इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग वायर हो गया। ठीक है, तो इसके थ्रू आराम से बिना किसी रेजिस्टेंस के जो है करंट फ्लो होने लगेगा। ठीक है, करंट फ्लो हो रहा है। अब देखा गया ओर्स्टेड बाबा थे, एक ओर्स्टेड बाबा, पता नहीं मैं साइंटिस्ट का नाम अच्छे से प्रोनाउंस, प्रोनाउंस कर पा रहा हूँ कि नहीं। ओर्स्टेड नाम का आदमी था, मैं स्पेलिंग लिख देता हूँ। ठीक है, ओर्स्टेड बाबा यानी ओर्स्टेड साइंटिस्ट तो थे। ठीक है, ईयर मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन उन्होंने है ना ये डिस्कवर करा था। क्या डिस्कवर करा था कि जैसे ही वो एक इलेक्ट्रिकल Current Carrying Wire के सामने एक कंपास को लाया, अब देखो कंपास के पास जो नीडल होती है ना, उसका एक साउथ पोल होता है, उसका एक नॉर्थ पोल होता है। ठीक है, इसको कहते हैं north pole of the needle, इसको कहा जाता है south pole of the north, इसे कहा जाता है south pole of the needle, इसे north pole of the needle कहा जाता है। तो जो कंपास होता है ना, वो मैग्नेटिक फील्ड में जब आता है ना तो उसकी नीडल डिफ्लेक्ट होने लगती है। मेरे साथ बोलिए, जब भी किसी कंपास को एक मैग्नेटिक फील्ड के अराउंड लाते हैं तो उसकी जो नीडल है डिफ्लेक्ट होने लगती है। इसका मतलब देखो, मैंने देखा कि जैसे ही मैंने बैटरी ऑन करी, करंट बहा, मतलब बहा इसमें, तो जैसे नीडल पास लाया वैसे डिफ्लेक्ट होने लगी, डिफ्लेक्ट होने लगी। इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड है, क्योंकि ये नीडल जो है भाई, इस नीडल के पास भी नॉर्थ पोल और साउथ पोल है। जब किसी मैग्नेट के इन्फ्लुएंस में आएगा तभी तो नीडल डिफ्लेक्ट होगी। और जैसे ही मैंने बैटरी बंद करी, जैसे ही बैटरी बंद करी वैसे नीडल डिफ्लेक्ट होना बंद हो गई। यहाँ से क्या कंक्लूजन निकाला ऑर्स्टेड साइंटिस्ट ऑर्स्टेड बाबा ने कि जब भी किसी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग वायर में उसको हम बैटरीज लगा के करंट कैरिंग, करंट कैरिंग मतलब ऐसा कंडक्टिंग वायर बना दे जिसके थ्रू करंट फ्लो हो रहा है, तो क्या होता है अपने आसपास एक इलेक्ट्रिकल मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर लेता है। कैसे पता चला? इस कंपास के थ्रू पता चला कि जब ऑन था, बैटरी ऑन थी तभी डिफ्लेक्ट कर रहा था, यानी मैग्नेटिक फील्ड है। जब ये बैटरी बंद हुई तो ये डिफ्लेक्ट करना बंद कर गया, मैग्नेटिक फील्ड गायब हो गई। ठीक है, इसी प्रोसेस को कहा जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। क्या कहा जाता है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। और एक और बात कि इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिक इफेक्ट, मतलब electricity and magnetism are related to each other, electromagnetism. ठीक है, बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट थी ये, बड़ी अनाउंसमेंट मतलब बड़ी डिस्कवरी थी ये। ठीक है, पूरी इलेक्ट्रिसिटी की सबसे ज़्यादा शानदार effect, effect of electric current पढ़ा है ना, हीटिंग इफेक्ट पढ़ा, सबसे शानदार था ये मैग्नेटिक इफेक्ट करंट, कि कैसे एक इलेक्ट्रिकल वायर में अगर करंट जाए तो वो कैसे अपने अराउंड मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर लेता है। ये उतनी स्ट्रॉन्ग भी नहीं होती जितनी सोच रहे हो कि मतलब ये किसी चीज़ को अट्रैक्ट कर सकता है, उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं होती है। हाँ, लेकिन होती है स्ट्रॉन्ग। ठीक है, मतलब आप सोच रहे हो कि फिर तो जिस भी कंडक्टर से करंट जा रहा होगा वो चीज़ों को अपने आप पास अट्रैक्ट करने लगेगा, तो सारी चीज़ चिपकती की नहीं है, क्योंकि उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं होती। ठीक है, उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है कि अपना स्टील या आयरन के ऑब्जेक्ट को बिल्कुल, मतलब कम छोटा ऑब्जेक्ट हो तो अलग बात है और ज़्यादा स्ट्रेंथ हो तो अलग बात है, लेकिन उतनी स्ट्रेंथ नहीं होती। लेकिन हाँ, मैग्नेटिक फील्ड होती है। वही अगर जो बार मैग्नेट बार मैग्नेट उनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है इसलिए वो अट्रैक्ट कर पाते हैं। इतनी बात अगर क्लियर है तो एक और टॉपिक समझिए कि इलेक्ट्रिकल वायर देखो दो प्रकार के बना सकता हूँ। एक तो सीधा सीधा straight current carrying electrical wire, और क्या करूँगा इस इलेक्ट्रिकल वायर को बेंड करके सर्कुलर बना दूंगा। एनसीईआरटी बुक में पढ़ा होगा कि करंट मतलब शेप क्या होगी मैग्नेटिक फील्ड की अगर स्ट्रेट इलेक्ट्रिकल वायर के थ्रू करंट फ्लो हो रहा हो और अगर सर्कुलर इलेक्ट्रिकल वायर। ध्यान से सुनो, घबराओ मत। देखो स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर, ठीक है, में कैसे मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, और अगर इसी इलेक्ट्रिकल वायर को मैंने गोल घुमा के सर्कुलर बना दिया, एक इलेक्ट्रिकल वायर वायर होता है ना, वायर को घुम घुमा तो सकते हो, किसी भी शेप में डाल सकते हो, घुमा दिया सर्कुलर बना दिया, तब कैसी शेप होगी? क्योंकि हमने देखा था एक्सपेरिमेंट से कि इन दोनों केसेस में शेप अलग बन रही थी। क्या है मैग्नेटिक फील्ड की अभी तक आपने क्या शेप पढ़ी है? बार मैग्नेट की शेप पढ़ी है कि ये रहा बार मैग्नेट, नॉर्थ टू साउथ ऐसे बनती है क्लोज्ड कर्व शेप, लेकिन ये बार मैग्नेट की शेप है, इन दोनों की शेप अलग होती है, ठीक है। क्या होती है, क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, एक एक करके पढ़ेंगे इसके बारे में और इसके बारे में, ठीक है। बेसिक पहले क्लियर होना चाहिए, इतनी बात जो बोर्ड पे लिखी गई है वो क्लियर होनी चाहिए। आइए बात करते हैं, आइए बात करी जाएगी अब। अब असली में टॉपिक शुरू होगा और हेडिंग डालेंगे आप लोग, अगर आप नोट्स बनाने हैं तो हेडिंग क्या डालेंगे, हेडिंग डालेंगे, हेडिंग डालेंगे pattern of, pattern of magnetic field lines in a straight current carrying conductor, ठीक है, ये हेडिंग डालेंगे। मतलब जब मैंने एक सीधा सीधा इलेक्ट्रिकल वायर लिया, सीधा सीधा करंट कैरिंग कंडक्टर लिया, उसके थ्रू करंट पास करा, तो कैसे शेप की मैग्नेटिक फील्ड आएगी। देखो ये है, मान लो अभी मैं इसको बैटरी से कनेक्ट नहीं कर रहा, मतलब आप अपने डायग्राम से बैटरी से तो कनेक्ट करना ही पड़ेगा तभी तो आएगी, मतलब इसको बैटरी से करोगे तब जब करंट फ्लो होगा तभी तो बनेगा ये, ठीक है। तो अभी मैं दिखा नहीं रहा ताकि स्पेस बची रहे। मान लो एक इलेक्ट्रिकल वायर है, इसको बैटरी से कनेक्ट करा, ठीक है, करंट ऐसे फ्लो हो रहा है मान लो, ठीक है, यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल था, यहाँ नेगेटिव, तो करंट ऐसे फ्लो हो रहा है, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब देखो एक्सपेरिमेंट के द्वारा पता चला, एक्सपेरिमेंट के द्वारा पता चला कि जो मैग्नेटिक Field Lines होती हैं वो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स होती हैं। क्या होती हैं? Concentric circles. कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स का पता नहीं मुझे, आपको पता हो या ना पता हो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स क्या चीज़ है। कॉन्सेंट्रिक सर्कल मतलब एक सर्कल का, एक सर्कल के अंदर दूसरा सर्कल, दूसरे सर्कल के अंदर तीसरा। देखो है ना, एक बड़ा सर्कल है उसके अंदर एक छोटा सर्कल है, उसके अंदर और भी छोटा सर्कल है, ऐसे टाइप्स के सर्कल को बोला जाता है कॉन्सेंट्रिक सर्कल। तो यहाँ मैं बड़ा बना दूं कि जब हमें पता चला तो देखो भाई बार मैग्नेट की भी जो शेप थी इलेक्ट्रिकल मैग्नेटिक फील्ड लाइन, वो भी एक्सपेरिमेंट से पता चली थी, कोई थ्योरी से तो पता नहीं चली थी। ऐसी साइंटिस्ट लोगों ने एक्सपेरिमेंट करा और हमें बताया, हमें बताया कि ये Field Lines क्या होती हैं, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स होती हैं, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स, ठीक है। बिल्कुल अभी करेक्ट सर्कल बन नहीं पा रहा, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स होती हैं, ठीक है, बात समझ में आ गई होगी। बार मैग्नेट का कैसा था, ये था बार मैग्नेट, ऐसा था, ये थी मैग्नेटिक फील्ड लाइन, ठीक है, ऐसा था, क्लोज्ड कर्व, अंदर से ऐसा था, ऐसा था, क्लोज्ड कर्व था पूरा, ठीक है। इनकी कैसी, इनकी सर्कुलर है, सर्कल में भी कैसी कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स हैं, ठीक है, ये बात पता होनी चाहिए। अब आओ देखो, ये क्या है इनकी magnetic field lines. Magnetic field lines क्या होती हैं? जो मैग्नेटिक फील्ड को डिस्क्राइब करती हैं, शो करती हैं। मतलब मैग्नेटिक फील्ड इस इस जगह फैली हुई है, इस पूरे करंट कंडक्टर की वायर की मैग्नेटिक फील्ड इस रीजन में फैली हुई है और उसको शो कर दिया हमने एक फील्ड लाइन से। और फील्ड लाइंस होती है कंसेंट्रिक सर्कल, मतलब इन इन रीजन में इसकी मैग्नेटिक फील्ड हाई है। ठीक है, आओ बात करते हैं और अब बात करेंगे स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड की। किसकी? Strength of magnetic field, magnetic field कह लो, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कह लो, ये डिपेंड करती हैं करंट पे, करंट से होती हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ये मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ। मेरे साथ बोलो, करंट से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ। मतलब इस Current Carrying Wire में अगर मैं 10 वोल्ट का करंट दूं तो कुछ, अ, स्ट्रेंथ होगी, अगर उसको वोल्टेज को बढ़ा दूं, मतलब करंट बढ़ा दूं, करंट इंक्रीज कर दूं, मेरे साथ बोलो करंट इंक्रीज कर दूं। देखो करंट किस पे डिपेंड करता है, इलेक्ट्रिसिटी में हमने पढ़ा था, पोटेंशियल डिफरेंस पे, रेजिस्टेंस पे। यहाँ कोई रेजिस्टेंस का केस तो है ही नहीं, कंडक्टर उठा रखा है तो रेजिस्टेंस गायब। अब करंट को बढ़ाने का एक ही एकमात्र तरीका है, पोटेंशियल डिफरेंस को बढ़ाओ, क्योंकि उस पर करंट डिपेंड करता है। पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाया बैटरी का, करंट भी इंक्रीज हुआ, करंट इंक्रीज होगा तो स्ट्रेंथ होगी, करंट इंक्रीज होगा तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नहीं बढ़ेंगी, स्ट्रेंथ बढ़ेगी मैग्नेटिक फील्ड की, मतलब वो और पावरफुल हो जाएगा मैग्नेट के तौर पे, और चीज़ों को अच्छे से अट्रैक्ट कर पाएगा जो उनकी रेंज में आएंगे। समझ में आई बात? मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ इंक्रीज हो गई, मतलब मान लो एक रीजन में मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कुछ थी, लेकिन वो इतना वीक था कि वो ऑब्जेक्ट्स को अट्रैक्ट नहीं कर पा रहा था। जैसे ही मैंने करंट बढ़ाया, स्ट्रेंथ बढ़ाई, स्ट्रेंथ बढ़ाई और बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ हो गई उस मैग्नेटिक फील्ड की कि अब उसके अंदर अगर उस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, अंदर कोई भी ऑब्जेक्ट आएगा तो अट्रैक्ट कर लेगा वायर उसे, कंडक्टर उसे। ठीक है, तो ऐसे डिपेंड करती है स्ट्रेंथ। दूसरी, दूसरी और बहुत इंपॉर्टेंट कि ये स्ट्रेंथ जो होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है डिस्टेंस से। ठीक है, घबराओ मत, अभी बताता हूँ डिस्टेंस क्या चीज़ है। मतलब अगर मैं बिल्कुल कॉन्सेंट्रिक सर्कल, जहाँ ये वायर है ना, इस वायर के बिल्कुल क्लोज जो कॉन्टेक्ट, कॉन्सेंट्रिक सर्कल बन रहा होगा, यहाँ, यहाँ स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होगी। मतलब एकदम पास, वायर से एकदम पास अगर ले आओगे ना किसी ऑब्जेक्ट को तो उसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि यहाँ देखो रेडियस बहुत कम है। रेडियस देखो इस वाले कंसेंट्रिक सर्कल का, इस वाले कंसेंट्रिक सर्कल का अगर ये रेडियस है तो ये रेडियस देखो बहुत कम है। ठीक है, बहुत कम है। तो यहाँ क्या होगा, डिस्टेंस कम है, रेडियस कम तो डिस्टेंस कम, वायर से बहुत डिस्टेंस कम है। अब इसी की बजाय अगर ये रेडियस देख लो, देखो ये रेडियस ज़्यादा है, ये रेडियस और भी ज़्यादा है, तो जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ रहा है वैसे वैसे स्ट्रेंथ कम हो रही है, क्योंकि डिस्टेंस से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। और वायर के एकदम पास वाला कंसेंट्रिक सर्कल देखो ये वाला है, यहाँ रेडियस बहुत कम है, तो अगर यहाँ कोई ऑब्जेक्ट लाओगे बिल्कुल वायर के एकदम पास, डिस्टेंस बिल्कुल कम, तो स्ट्रेंथ ज़्यादा, और जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगी वैसे वैसे स्ट्रेंथ घटेगी। तो जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ती है वैसे वैसे कंसेंट्रिक सर्कल्स का साइज भी बढ़ता है। साइज क्यों बढ़ता है? डिस्टेंस बढ़ेगी, रेडियस बढ़ेगा वायर से, अब रेडियस बढ़ेगा तो सर्कल तो बड़ा हो गई, वैसे वैसे कंसेंट्रिक सर्कल भी बढ़ते रहते हैं। बातों को सुनते जाइए, अगर ना समझ में आए तो वापस पीछे जाके बातों को ध्यान से सुनिए, नोट्स में लिख सकते हैं उसको। जैसे मैंने बोला स्ट्रेंथ क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है डिस्टेंस से। देखो मैग्नेटिक, अ, वायर के बिल्कुल पास जो, अ, सर्कल है वो देखो इसका रेडियस बहुत कम है, तो यहाँ मैग्नेटिक फील्ड सबसे ज़्यादा होगी, यानी डिस्टेंस जब सबसे कम होगा तब मैग्नेटिक फील्ड सबसे ज़्यादा होगी। जैसे जैसे रेडियस बढ़ेगा, डिस्टेंस बढ़ेगा, इस वायर से डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ मैं, इस वायर से जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा स्ट्रेंथ और कम होती जाएगी क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। दूसरी बात, जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा वैसे वैसे कंसेंट्रिक सर्कल का साइज बढ़ेगा। ये तो कॉमन सेंस की बात है। देखो डिस्टेंस बढ़ रहा है तो रेडियस बढ़ रहा है वायर से, इस वायर से बात कर रहा हूँ, इस वायर से देखो अगर ये वाला सर्कल उठाऊँ, ये वाला, तो इस वायर से देखो रेडियस इतना बड़ा है तो इसका साइज भी इतना बड़ा होगा। लेकिन जो वायर के पास वाला सर्कल है ये वाला, इसका रेडियस कम है तो साइज भी छोटा होगा। तो जैसे जैसे वायर से डिस्टेंस बढ़ेगा, रेडियस बढ़ेगा, तो कंसेंट्रिक सर्कल्स का साइज भी बढ़ेगा। इतनी बात अगर क्लियर है तो मेरे ख्याल से आपका ये टॉपिक क्लियर है। क्या क्लियर है? पहला टॉपिक, ये पहला पार्ट है। ऐसी तीन पार्ट होते हैं, इसमें से फर्स्ट पार्ट है pattern of magnetic field lines in a straight current carrying conductor. ठीक है, बात क्या समझनी थी? बात ये समझनी थी, पहली बात तो straight current carrying conductor wire के अराउंड कंसेंट्रिक सर्कल्स होते हैं। शेप क्या होता है मैग्नेटिक फील्ड लाइन का, पैटर्न क्या होता है, इस पैटर्न का आंसर क्या आया, कंसेंट्रिक सर्कल्स। ठीक है, और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, स्ट्रेंथ क्या होगी, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की या मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ क्या होगी, दो चीज़ों पे करंट, अ, दो चीज़ों पे डिपेंड करेगी, करंट एंड, अ, डिस्टेंस पे उससे। तो इतनी चीज़ अगर क्लियर है तो लॉजिक क्लियर है, बेस क्लियर है, तो बढ़ते हैं सेकंड पार्ट पे, pattern of magnetic field lines in a, in a, पहले इसको मिटा देता हूँ। ठीक है, तो चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, बेसिक क्लियर होना चाहिए, और धीरे धीरे सारी चीज़ें हम पढ़ते जाएंगे। ठीक है, पहला लेक्चर अगर क्लियर है तो मेरे ख्याल से दूसरा भी क्लियर होगा, ये अगर क्लियर है तो अगला पार्ट भी समझने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। इन अ सर्कुलर, क्या है, सर्कुलर लूप या सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर। ठीक है, तो जो वायर है इस बार उसको सर्कल मैंने बनाया ना, एक बार वायर सीधा हो सकता है, दूसरी बार वायर को घुमा दिया, ऐसे मोड़ दिया, पूरा सर्कल बना दिया। यहाँ पे एक, अ, आपको मैं पिक्चर शो कर रहा हूँ, वो पिक्चर शो होती रहेगी, उसको देखते रहना ऐसा, ठीक है ना, यहाँ कोने पे आ गई पिक्चर, उसको देखते रहो, और ऐसा शेप होता है। ठीक है, उस शेप को बनाना थोड़ा कॉम्प्लेक्स है। जैसे ये मान लो, ये मान लो एक सर्कल के तौर पे बना दिया और यहाँ से इसको बैटरी पे कनेक्ट कर दिया, बिल्कुल ऐसी शेप होगी वहाँ पे, यहाँ इसको बैटरी पे कनेक्ट कर दिया। अगर अगर पहला पार्ट क्लियर है तो इसमें कुछ खास नहीं है, इसका बस स्ट्रक्चर देखो कैसा होता है। ये सर्कुलर है, ठीक है, सर्कुलर को बैटरी से कनेक्ट करा कुछ जाएगी, ठीक है। तो इसका शेप बहुत सिंपल होता है। मान लो ये शेप मैं बनाऊंगा तो, तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैंने साइड में फोटो, अ, लगा रखी है, बीच में आ जाएगी फोटो, उसमें आप ध्यान दो, बीच में जो लाइन है, बीच में जो मैग्नेटिक फील्ड है वो देखो क्या है, वो बिल्कुल क्या है, मेरे साथ बोलिए, वो बिल्कुल एकदम स्ट्रेट है, ठीक है। जो बीच में मैग्नेटिक फील्ड है, लाइन है, वो एकदम स्ट्रेट है। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो वो करंट कैरिंग देखो वायर कैसा है, लूप कैसा, देखो पिक्चर में दे भी रखा है, circular loop of wire carrying current, ठीक है। तो देखो कैसे लूप बन रहा है, बीच में जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है ध्यान से देखो बिल्कुल सीधी है। लेफ्ट साइड में देखो कंसेंट्रिक सर्कल्स बन रहे हैं, जहां पे ध्यान से सुनो, जहां पे वायर के एकदम पास है वहां देखो कंसेंट्रिक सर्कल बन रहे हैं, ऐसी राइट साइड में भी कंसेंट्रिक सर्कल्स बन रहे हैं, और बीच में देखो उनसे पहले, मतलब ऐसा देखो स्ट्रक्चर देखो मेरे साथ समझो, स्ट्रक्चर्स कैसा होता है। अगर यहाँ से वायर जा रहा है तो यहाँ पे देखो कंसेंट्रिक सर्कल्स बनते हैं, बात सुनते जाओ बस, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं इसको एक स्ट्रेट वायर मान सकता हूँ, ध्यान से देखो, यहाँ पे मैं इसको ऐसे स्ट्रेट वायर मान सकता हूँ, तो यहाँ पे देखो कंसेंट्रिक सर्कल्स बने हैं, ऐसे इसको मैं एक स्ट्रेट वायर मान सकता हूँ, तो यहाँ पे देखो ऐसे कंसेंट्रिक सर्कल्स बने हैं, ठीक है, बात समझ में आई। और बीच में, बीच में एकदम स्ट्रेट मैग्नेटिक फील्ड लाइन, जैसे बार मैग्नेट के अंदर स्ट्रेट होती है वैसे ही बीच में एकदम स्ट्रेट मैग्नेटिक फील्ड लाइन है। और यहाँ देखो उस कंसेंट्रिक सर्कल को ऐसी डायरेक्शन की ऐसे बन रहे हैं, ठीक है, इस तरफ। अब एक बात रह गई थी, एक बात रह गई थी, आपने शायद दिमाग में आई भी होगी कि हमने एनसीईआरटी बुक में पढ़ा था कि direction of, uh, concentric circles in a straight current wiring character जो right hand, right hand thumb rule से निकलता है, उसको अभी समझाऊंगा, पहले ये समझ लो, क्योंकि इसकी जो डायरेक्शन होती है वो भी उसी रूल से निकलती है। तो मैं समझ रहा था कि मैं पहले एक बार दोनों को समझा दूं, उसके बाद राइट हैंड थंब रूल का समझाऊंगा, क्योंकि दोनों में सेम रूल लगता है, ठीक है। तो बस एक बार स्ट्रक्चर पहले समझ लो, ऐसी कुछ बनेगी, वो डायरेक्शन पे मत जाना, जो एरो बन रखे उस डायरेक्शन को भी रहने दो। यहाँ पे मान सकते हो एक स्ट्रेट वायर है तो यहाँ कंसेंट्रिक सर्कल्स बनेंगे, यहाँ कंसेंट्रिक सर्कल्स बनेंगे, इसी कंसेंट्रिक सर्कल को फॉलो करते हुए बड़े सर्कल्स बनेंगे, क्योंकि देखो ना वायर से दूर जा रहे हैं, बात समझो, वायर से देखो ये दूर है तो और बड़ा होता गया, और दूर चला जाता रहा तो और दूर होता गया। ऐसे ही इस वाले वायर से देखो, अरे भैया इस वाले वायर से ये भी कंसेंट्रिक सर्कल ही आधा बना है तो आपको डाउट हो रहा है, ये कंसेंट्रिक सर्कल ऐसे पूरा बनेगा, ठीक है, ये ऐसे पूरा, ये है कंसेंट्रिक सर्कल ही, कुछ खास नहीं है, ठीक है। तो ये वायर से देखो पास था, थोड़ा बड़ा थोड़ा बड़ा थोड़ा बड़ा करते करते बहुत बड़ा हो गया, ऐसे ही इस तरफ से थोड़ा बड़ा करते करते बहुत बड़े कंसेंट्रिक सर्कल्स बनने लगे, और बीच में एकदम स्ट्रेट मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमें देखने को मिलती हैं।
क्लियर? क्या बात करिए अभी तक? करंट कैरिंग सर्कुलर लूप में इस वाले को देखो मैं स्ट्रेट वायर मान सकता हूँ, तो यहाँ कंसेंट्रिक सर्कल्स बनेंगे। दूर जाते जाओगे तो बड़े कंसेंट्रिक सर्कल्स बने बनते हैं। ऐसे ही यहाँ पे देखो इसको स्ट्रेट लाइन मानो तो कंसेंट्रिक सर्कल जैसे जैसे दूर जाओगे और बड़े बड़े बनते जाएँगे, और जैसे एकदम बीच में आओगे, बीच में आओगे तो एकदम स्ट्रेट लाइन मिलेगी मैग्नेटिक फील्ड के तौर पर। इतनी बात क्लियर है? सेम यहाँ पे भी रूल सेम ही है। यहाँ स्ट्रेंथ किस पर डिपेंड करेगी? करंट पर डिपेंड करेगी, डिस्टेंस पर डिपेंड करेगी, बिल्कुल सेम बात है। यहाँ ये बीच वाला पोर्शन है, यहाँ देखो सेम रूल है, जैसे करंट का तो सेम ही है भाई, करंट बढ़ाओगे तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ जाएगी, ठीक है। और इसमें क्या होगा, डिस्टेंस देखो डिस्टेंस भी सेम है, यहाँ रेडियस कम है तो यहाँ बिल्कुल एकदम हाई पावर होगी, यहाँ बहुत कम पावर होगी, यहाँ यूनिफॉर्म पावर होगी क्योंकि स्ट्रेट मैग्नेटिक फील्ड लाइन है। ऐसे यहाँ देखो बहुत कम पावर होगी क्योंकि डिस्टेंस ज़्यादा है, वायर ये है, वायर ये है, वायर से देखो डिस्टेंस ही ज़्यादा है, ये आर ज़्यादा है, तो यहाँ स्ट्रेंथ कम होगी। मैं पहले ही बता चुका हूँ कि डिस्टेंस जब ज़्यादा होता है तो स्ट्रेंथ कम होती है। ऐसी इस वाले सर्कल की देखो तो इसकी सर्कल की या इस वाले सर्कल की डिस्टेंस बहुत कम है वायर से, ये वायर है ना, तो इस वाले सर्कल की देखो ये बहुत पास है, तो यहाँ स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी। जैसे जैसे दूर जाते जाओगे वैसे स्ट्रेंथ कम होती जाएगी। यहाँ पर यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ होगी, स्ट्रेट मैग्नेटिक फील्ड लाइन है। ऐसे ही इस वाले में भी सेम रूल लगेगा। तो अगर आपको पहला वाला केस पता है तो इससे डरना भी नहीं है और इसको समझना भी बहुत आसानी से। पहले तो स्ट्रक्चर क्लियर होना चाहिए। इसको मैं स्ट्रेट वायर मान सकता हूँ, कंसेंट्रिक सर्कल्स बनते बनते जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा बड़े बनते जाएँगे, जब बीच में आओगे तो एकदम स्ट्रेट लाइन, ऐसे ही इस वाले के लिए भी, और same rule strength inversely proportional direction distance से और, और, अ, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करंट से। तो ऐसे ही ये देखो यहाँ रेडियस कम है, यहाँ रेडियस ज़्यादा है। मेरी बात ध्यान से सुनो, यहाँ रेडियस कम है तो इस वाले कंसेंट्रिक सर्कल में तो यहाँ स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी। जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ाओगे वैसे वैसे स्ट्रेंथ कम होती जाएगी, जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ाओगे साइज बढ़ता जाएगा, स्ट्रेंथ कम होती जाएगी। बीच में सर्कुलर लूप के बीच में हमें एकदम स्ट्रेट मैग्नेटिक फील्ड लाइन देखने को मिलती है। यहाँ यूनिफॉर्म, यहाँ पूरे एरिया में यूनिफॉर्म मैग्नेटिक स्ट्रेंथ होती है। यूनिफॉर्म मतलब एक जैसी, ठीक है। बातें क्लियर हैं? अगर बातें क्लियर हैं, ये दोनों, अ, लूप, अ, दोनों स्ट्रक्चर्स क्लियर हैं, तो आइए बात करते हैं राइट हैंड थंब रूल की, जो हमें इस कंसेंट्रिक सर्कल्स के डायरेक्शन के बारे में बताता है, ठीक है। मैंने बोला ना डरना नहीं है, टेंशन नहीं लेने का, और, अ, बातों को बस सुनते जाइए और लेक्चर ख़त्म होते जाइए, अ, ख़त्म होते ही इस पार्ट को एनसीईआरटी से रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। तो कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। एनसीईआरटी में बड़ी कन्फ्यूजन वाली भाषा लिखी है, अ, इसलिए अगर एनसीईआरटी से <laughs> ना भी पढ़ें, इसी थ्योरी को बार बार रिवाइज कर लें अगर नोट्स बना के, तो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, ठीक है, ठीक है ना।
तो चलिए अब बात करते हैं राइट हैंड थंब रूल की। देखिए ध्यान से सुनना, बहुत इजी रूल है। राइट हैंड थंब रूल एक साइंटिस्ट ने दिया था जिसका नाम है मैक्सवेल, मैक्सवेल नाम है उसका, राइट हैंड थंब रूल। तो इसको कहा जाता है Maxwell's right hand thumb rule, ठीक है, थंब रूल। अगर मान लो स्ट्रेट Current Carrying Wire है जिसमें ऐसे फ्लो हो रहा है करंट, भाई इतना तो अब बात पता ही चल गई, एक करंट वायर है, यहाँ इसको बैटरी से कनेक्ट करें, यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल होगा, वहाँ नेगेटिव, तो ऐसे ऐसे करंट फ्लो होगा। करंट कैसे फ्लो हो रहा है? ऐसे फ्लो हो रहा है, ऐसे बिल्कुल सीधा फ्लो हो रहा है, ठीक है। कंसेंट्रिक सर्कल्स बनेंगे भाई, इसकी डायरेक्शन कंसेंट्रिक सर्कल्स ही होती है, तो कंसेंट्रिक सर्कल्स भी बना लो, ठीक है। ये क्या है? मैग्नेटिक Field Lines हैं, कंसेंट्रिक सर्कल होती है तो बना लिया स्ट्रेट कंडक्टर वायर में। तो अब पूछ रहा हूँ कि इसकी डायरेक्शन कैसी होगी, मतलब सर्कल ऐसे घूमेगा या ऐसे घूमेगा। अब इतनी बात पता है, एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है, क्लॉकवाइज क्या होता है पता है? एंटी क्लॉकवाइज ये क्या होता है? घड़ी को कभी घूमता हुआ देखा है? घड़ी कैसे घूमती है? मान लो यहाँ बारह है, एक है, दो है, तीन बज रहे हैं, तो घड़ी की सुई ऐसे घूमती है ऐसे, ठीक है। तो इसको कहा जाता है क्लॉकवाइज, इसको क्या कहा जाता है? क्लॉकवाइज, ठीक है। काफ़ी बच्चों को तो मुझे पता है, इस, इस यही नहीं पता होगा कि एंटी क्लॉकवाइज क्या है, क्लॉकवाइज क्या है। घड़ी कैसे घूमती है? घड़ी बारह से एक जाएगी, दो जाएगी, मतलब घड़ी ऐसे घूमती है। इस डायरेक्शन को कहा जाता है क्लॉकवाइज डायरेक्शन। इसका उल्टा, यानी अगर ऐसे घुमा दूं, मतलब तीन से दो फिर एक बारह बज रहे हैं, इसको कहा जाता है एंटी क्लॉकवाइज। बात समझ में आई? घड़ी की सुई कैसे घूमती है? ऐसे घूमती है, इसको कहा जाएगा क्लॉक, क्लॉकवाइज। उसको उल्टा घुमाऊंगा तो कहा जाएगा एंटी क्लॉकवाइज। ये बात अगर क्लियर है तो आने वाली बात भी क्लियर होगी ही, ठीक है। अब पढ़ने जा रहे हैं राइट हैंड थंब रूल, आइए साथ में उसे पढ़ते हैं, ठीक है। राइट हैंड थंब रूल, अब मैं लिखने, ले, स्टेटमेंट नहीं लिखूंगा, स्टेटमेंट आपको एनसीईआरटी बुक में मिल जाएगी, याद करनी। जो स्टेटमेंट होते हैं, रूल्स और लॉस होते हैं ना, उनकी करेक्ट स्टेटमेंट याद करना ज़रूरी है। तो मैं अभी आपको समझाऊंगा कि राइट हैंड थंब रूल क्या होता है। अब देखो, समझते जाओ बस, ठीक है। मैंने क्या करा, मैंने क्या करा, अपना राइट हैंड लिया, उसका थंब ऐसे उठाया। थंब कैसे उठाना है? थंब उठाना है जिस तरफ, जिस तरफ मेरे साथ बोलो, जिस तरफ वायर की करंट की डायरेक्शन हो। करंट ऊपर की तरफ जा रहा है, देखो करंट ऊपर की तरफ जा रहा है, तो इसको ऐसे रख दो, यहाँ पे ऐसे रख दो, ऐसे। देखो ये मैंने राइट हैंड लिया, उसको मोड़ा, उसका थंब क्या करा, करंट की डायरेक्शन की तरफ उठा दिया, तो ऐसे उठा दिया। अब देखो फिंगर्स ऐसे है ना, डायरेक्शन ऐसे। अब देखो फिंगर्स कैसे रैप हो रही है, देखो फिंगर्स ऐसे रैप हो रही है, ऐसे डायरेक्शन में, देखो फिंगर्स ऐसे घूम रही है, ऐसे रैप हो रही है, मतलब यहाँ से लेके फिंगर्स ऐसे हैं, ठीक है, फिंगर्स ऐसे रैप हो रही हैं। तो इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे ऐसे रैप हो रही है तो ऐसे रैप हो रही है। कैसे, इस डायरेक्शन में, खुद ही सोचो ना, देखो ऐसे जा रही है फिंगर्स, यहाँ से शुरू होके फिंगर्स ऐसे यहाँ पे ख़त्म हो रही है। तो अगर ऐसे जा रही है इसका मतलब डायरेक्शन कैसी है, डायरेक्शन ऐसी है, ठीक है।
इस डायरेक्शन को क्या कहते हैं, मैंने बताई, सुई ऐसे घूमती है घड़ी की और इसका उल्टा ऐसे, इस, इस डायरेक्शन को कहा जाता है एंटी क्लॉकवाइज। इसलिए मैंने वो कंसेप्ट पहले ही समझा दिया था। इसको कहा जाता है एंटी क्लॉकवाइज, यानी ऐसे घुमाना है, सर्कल्स को ऐसे घुमाना है, सर्कल्स को ऐसे घुमाना है। बात समझ में आई? कैसे घुमाना? ऐसे। फिंगर्स कैसे रैप हुई थी? ऐसे रैप हुई थी। तो सर्कल्स का डायरेक्शन क्या होगा? ऐसे होगा, एंटी क्लॉकवाइज में घड़ी की सुई को उल्टी घुमाना है। ठीक है, इजी। आओ इसका जस्ट अपोजिट केस ले लेते हैं और अच्छे से समझ में आ जाएगा। इसका अपोजिट केस क्या होगा? बस यही चीज़, ऐसी कंसेंट्रिक सर्कल्स बन रखे हैं, बस करंट का डायरेक्शन कैसे होगा? इस तरफ हो गया, मतलब यहाँ पॉजिटिव लगा, यहाँ नेगेटिव लगा, तो करंट का डायरेक्शन इस तरफ। अब थंब कैसे, थंब लिया, ऐसे लिया, अब करंट की डायरेक्शन में थंब को रखना है, तो यहाँ थंब रखेंगे, देखो करंट ऐसे नीचे जा रहा है, तो ये रखेंगे, देखो ये भाई हाथ रखो यहाँ पे, जिस तरफ करंट का डायरेक्शन है उस तरफ थंब को रखो, करंट नीचे थंब को ऐसे रखेंगे। अब इसको उठा के देखो, अब देखो फिंगर्स कैसे रैप हो रही है, यहाँ से फिंगर शुरू होती है आपकी, यहाँ से ये जो हड्डी थोड़ी उठी हुई है यहाँ से फिंगर शुरू होती है और यहाँ ख़त्म होती है इस वाले इस, इस उंगली पे, ठीक है। तो फिंगर्स को देखो कैसे ये, ये ऐसे घूम रही है, ऐसे फिंगर्स ऐसे शुरू हुई और ऐसे घूम रही है। ऐसे का मतलब, ऐसे का मतलब सुई के डायरेक्शन में घूम रही है, क्लॉकवाइज घूम रही है, ऐसे घूम रही है क्लॉकवाइज, ठीक है। तो इसको कहा जाएगा क्लॉकवाइज। और डायरेक्शन कैसी बनाओगी, बनाओगे ऐसे बनाओगे क्लॉकवाइज। तो ये जो सर्कल है वो कैसे घूमेगा, क्लॉकवाइज घूमेगा, ठीक है। बात क्लियर होगी। ऐसी एरो से दिखा दो, एंटी क्लॉकवाइज ऐसा एरो दिखा दो, क्लॉकवाइज में ऐसा एरो दिखा दो, खत्म, डायरेक्शन सिंपल। और सर्कुलर लूप में भी ऐसी डायरेक्शन है भाई, सर्कुलर लूप में भी जब ऐसे लूप बनता है तो इसको स्ट्रेट मानते हो, तो यहाँ भी तो कंसेंट्रिक सर्कल ही बनाते हैं। तो अब देखो मान लो यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल लगा है, यहाँ पे नेगेटिव लगा है, तो करंट ऐसे जाएगा, करंट ऐसे जाएगा, तो यहाँ थंब रख लो, यहाँ थंब रखोगे तो ऐसे डायरेक्शन मिलेगा एंटी क्लॉकवाइज में, तो यहाँ कैसे डायरेक्शन होगी और इस वाले की भी ऐसी ही होगी, ठीक है, ऐसी। मैं थोड़ा बड़ा बताता हूँ, पता नहीं आपको समझ में आ रहा हो कि ना आ रहा हो, ठीक है। ये क्लियर है, स्ट्रेट वायर का क्लियर है, तो राइट, स्ट्रेट वायर का अगर डायरेक्शन क्लियर है तो इसका तो बहुत ही आराम से समझ में आ जाएगा। इसलिए मैंने सोचा था कि पहले दोनों साथ में पढ़ा देता हूँ, उसके बाद डायरेक्शन पढ़ाऊंगा, तो दोनों का साथ में एक बार डायरेक्शन में आप सीख लोगे। देखो ऐसे बनाया था ना, कुछ ऐसे था, मान लो यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल लगा है, यहाँ नेगेटिव, ऐसी ये वायर इससे कनेक्ट है, ठीक है। तो अब देखो इसको मैं एक स्ट्रेट वायर मान सकता हूँ, इस जगह से इस, इस छो, छोटी सी जगह को करंट कैसे फ्लो करेगा, करंट ऐसे फ्लो करेगा, ठीक है। तो उसको मतलब देखो करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, इसको मैंने एक स्ट्रेट वायर माना और इसको हमें पता ही है बनते कंसेंट्रिक सर्कल्स ही हैं, तो यहाँ थंब रख लो, बिल्कुल यहाँ पे सिंपल स्ट्रेट है रूल, वही रूल लगाना है। इसको क्या मान लिया, थोड़ा सा जगह को स्ट्रेट वायर मान लिया, करंट ऐसे फ्लो हो रहा है, थंब ऐसे रखोगे, आपको फिंगर्स ऐसी रैप होती हुई दिखेंगी। ऐसी को क्या कहा जाता है, एंटी क्लॉकवाइज, तो इसकी डायरेक्शन ऐसी होगी, मतलब और बड़े, जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ाओगे वैसे वैसे सर्कल और बड़ा बनता जाएगा, तो और उसकी डायरेक्शन तो सेम ही रहेगी ना, सर्कल कॉन्सेंट्रिक सर्कल है, ये कोई और चीज़ नहीं, कोई सोच रहा हो बीच में जो पैटर्न बने कोई और पैटर्न है, ये भी कंसेंट्रिक सर्कल है, उसको पूरा करना लो पूरा कर दूं, ठीक है। ये कंसेंट्रिक सर्कल ही है, बस जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ रहा है कंसेंट्रिक सर्कल्स और बड़े होते जा रहे हैं, और बीच में क्या है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन मिलती है, ठीक है। तो डायरेक्शन तो वही रहेगी, डायरेक्शन वही रहेगी एंटी क्लॉकवाइज। ऐसे यहाँ पे देखो, अब यहाँ आओ, अब यहाँ आओ, करंट ऐसे घूमता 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 ऐसे फ्लो करेगा ना, पॉजिटिव से नेगेटिव फ्लो करता है, तो करंट ऐसे फ्लो करेगा। अब इसको एक छोटी सी जगह को एक स्ट्रेट वायर मान लो, स्ट्रेट वायर के आपको पता ही कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बनते हैं, और बड़े बनाने लो और बड़े बना लो, बात वही है, बस कंसेप्ट पता होना चाहिए। अब करंट ऐसे फ्लो हो रहा है, straight hand right hand thumb rule लगाओगे ऐसे मिलेगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन मिलेगी, तो इसकी डायरेक्शन कैसे हो जाएगी, क्लॉकवाइज, ऐसे। बात समझ में आई? एक पार्ट जो होता है उसकी अलग डायरेक्शन होती है, बीच में एकदम स्ट्रेट लाइन होती है, और उसके दूसरे पार्ट में बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन, क्योंकि करंट यहाँ एक पार्ट में जाता है, दूसरे पार्ट में करंट बिल्कुल अपोजिट जाने लगता है, तो डायरेक्शन बिल्कुल अपोजिट जाती है, बीच में एकदम स्ट्रेट डायरेक्शन, ठीक है। बात क्लियर है? फिर से रिवाइज कर देता हूँ। इस, इस पहले देखो positive terminal negative terminal, current ऐसे फ्लो होगा, ऐसे फ्लो होगा, इस तरफ करंट की डायरेक्शन ये होगी, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स की डायरेक्शन निकालोगे राइट हैंड थंब रूल से तो एंटी क्लॉकवाइज आएगी, बीच में एकदम स्ट्रेट लाइन सीधे, ठीक है। इस तरफ करंट आते आते देखो अपोजिट डायरेक्शन हो जाएगा, यहाँ ऊपर जा रहा था यहाँ नीचे आ रहा है, तो जब यहाँ राइट हैंड थंब रूल लगाओगे तो यहाँ से अपोजिट डायरेक्शन मिलेगी, यहाँ क्लॉकवाइज डायरेक्शन मिलेगी, ठीक है। और ये जो पैटर्न बीच में बने बने होते हैं कुछ नहीं है, बस कंसेंट्रिक सर्कल के बड़े चीज़ें पूरा करना हो तो पूरा कर लो चाहे, ठीक है। मैस हो गया उसको ध्यान में रखना है, बातों को सुनना है, कंसेप्ट को क्लियर करना है, ठीक है। अगर ना क्लियर होगा तो नीचे बता देना, मैं थोड़ा सा इसको अलग पाँच मिनट का लेक्चर बना के फिर से इसको समझा दूंगा, मैंने काफ़ी बार बता चुका हूँ। अगर कोई भी चीज़ ना क्लियर हो तो कमेंट में बता देना, छोटी सी वीडियो बना के पर्टिकुलर उस पर्टिकुलर चाइल्ड के लिए मैं उस कंसेप्ट को क्लियर जरूर करूँगा, या इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो, वहाँ पे भी छोटी सी वीडियो के माध्यम से वो कंसेप्ट समझा दूंगा। काफ़ी बार बता चुका हूँ कि पर्सनल मेंटरिंग कर रहा हूँ मैं आप लोगों की। तो मेरे ख्याल से जिस हिसाब से समझाया ये दोनों पार्ट क्लियर होंगे, ठीक है। अगर ये दोनों पार्ट क्लियर हैं, मेरे साथ बोलो, अगर ये दोनों पार्ट क्लियर हैं तो अब ज़रूरत है, अब आएगा हमारा तीसरा पार्ट, जो कि आपने बुक में देख भी रखा होगा। तीसरा पार्ट कहता है magnetic field pattern in a current carrying solenoid. क्या कहा जाता है वहाँ पे? सोलेनॉइड। नाम सुना है ना, सोलेनॉइड, वो नाम सुना होगा आपने, उस नाम को देखो ध्यान में रखना है, सोलेनॉइड करंट कैरिंग कंडक्टर, या करंट कैरिंग कंडक्टर की जगह क्या हो गया, current magnetic field line. Heading क्या डालोगे नोट्स में, magnetic field pattern due to a current carrying solenoid. Solenoid क्या होता है यहाँ समझा दूंगा, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, और सबसे इजी है ये, बहुत इजी है, पता नहीं क्यों बच्चों को घबराहट होती है। देखो क्या है समझो, सोलेनॉइड होता है ऐसा, एक स्प्रिंग जैसा, स्प्रिंग देखा है, ऐसा होता है, ठीक है। मतलब इसमें क्या होता है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये कॉपर वायर के, इंसुलेटेड कॉपर वायर के हमने टर्न बना दिया। एक कॉपर वायर लिया, उसको ऐसे ऐसे घुमा दिया। वायर ये इलेक्ट्रिकल वायर ही है, कुछ अलग चीज़ नहीं है, वही करंट फ्लो होगा, वही चीज़ होगी। क्या करा, इलेक्ट्रिकल वायर को ऐसे, कॉपर के वायर को, कॉपर सबसे अच्छा कंडक्टर है, सिल्वर है लेकिन कॉपर का वायर लिया क्योंकि अच्छे से घूम जाता है भाई, कॉपर सिल्वर से ज़्यादा अच्छे से घूमता है, मतलब उसको मोड़ सकते हो, तो ऐसे ऐसे मोड़ दिया। सिलेंडर की शेप में, एक सिलेंडर की शेप में, एक सिलेंडर की शेप में इसको हमने ऐसे बांध दिया, ठीक है। एक सिलेंडर की शेप में हमने इसे ऐसे ऐसे घुमाया, ऐसे ऐसे घुमा के पैक कर दिया एक सिलेंडर, सिलेंड्रिकल शेप में। अब ये जो कोना है वायर का वो यहाँ से बैटरी से कनेक्ट होगा, ये वाला कोना यहाँ से बैटरी से कनेक्ट होगा। मान लो यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल लगा है, यहाँ नेगेटिव टर्मिनल लगा है, ठीक है। बात समझ में आई सोलेनॉइड क्या होता है? सोलेनॉइड की बात हो रही है यहाँ पे। अब बहुत ईजी है, सबसे ईजी है। क्या बात करी अभी तक मैंने? सोलेनॉइड क्या है, कॉपर के वायर, इंसुलेटेड कॉपर वायर को ऐसे ऐसे रोल कर दिया, स्प्रिंग जैसा रोल कर दिया, एक टाइट पैक बना दिया सिलेंड्रिकल शेप में। सिलेंड्रिकल शेप में हमने उसे पैक कर दिया। एक एंड का वायर पॉजिटिव टर्मिनल से लगाया, दूसरे एंड का वायर नेगेटिव टर्मिनल से लगाया। अभी खाली इतनी बात हुई है, समझ में भी आ गई होगी। अब देखो करंट ऐसे फ्लो होगा, ठीक है, ऐसे करंट फ्लो होगा, इस वायर में करंट फ्लो होगा, ठीक है। ज़्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाना है, सिंपल सी बात है भाई। करंट फ्लो होगा तो magnetic field, magnetic field generate होगी। एक इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग वायर है, उसके थ्रू करंट फ्लो होगा तो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, Field Lines बनेंगी। सोलेनॉइड कैसी Field Lines बनाता है? सोलेनॉइड बिल्कुल सेम Field Lines बनाता है जैसा बार मैग्नेट बनाता है। मेरे साथ बोलिए, सोलेनॉइड बिल्कुल सेम मैग्नेटिक Field Lines बनाता है जैसा बार मैग्नेट बनाता है, मतलब क्लोज्ड कर्व्स। तो हम सोलेनॉइड को किसी भी एक पोल को नॉर्थ पोल मान सकते हैं और सोलेनॉइड के किसी भी दूसरे पोल को साउथ पोल बना मान सकते हैं, क्योंकि बार मैग्नेट में भी ऐसे ही होता है, एक पोल जो होता है नॉर्थ होता है। ये लग भी तो देखो बार मैग्नेट जैसा रहा है, तो इसके किसी भी एक पोल को नॉर्थ पोल मान लो, उसके जस्ट अपोजिट को साउथ पोल मान लो। Field Lines कैसी बनेंगी आप सभी को पता है, नॉर्थ पोल से निकलती हैं, साउथ पोल में घुसती हैं। नीचे बनाना हो तो नीचे भी बनाना, नॉर्थ पोल से साउथ पोल। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, सोलेनॉइड के मतलब किसी भी बार मैग्नेट के अंदर फील्ड लाइन का डायरेक्शन क्या होता है, साउथ पोल से नॉर्थ पोल। यहाँ आएंगी और यहाँ से फिर नॉर्थ पोल के अंदर जाएगी, अंदर से। बताया था ना कि इनसाइड द मैग्नेट डायरेक्शन जो होती है वो होती है साउथ पोल पे। जब यहाँ एंटर करती है तो इनसाइड द मैग्नेट कैसे जाती है, साउथ पोल से ऐसे नॉर्थ पोल, ऐसे यहाँ साउथ पोल से ऐसे नॉर्थ पोल जाती है। और क्या रहती है, बिल्कुल स्ट्रेट रहती है अंदर। ये देखो ऐसे जाएगी, ऐसे जाएगी, साउथ पोल से नॉर्थ पोल। यहाँ डायरेक्शन ऐसे होगा, ऐसे होगा, और इनसाइड द मैग्नेट क्या होगा, साउथ पोल से नॉर्थ पोल। इतनी बात क्लियर है, कुछ खास बताया नहीं। Outside the magnet north pole से साउथ पोल जाएगा, inside the magnet south pole से नॉर्थ पोल जाएगा, नॉर्थ से साउथ, साउथ से नॉर्थ, ठीक है। क्लोज कर्व है, देखो ऐसा पूरा क्लोज्ड कर्व बन रहा है, पूरा कंप्लीट हो गया। यहाँ से चला था और लौट के इसी पॉइंट पे आ गया, तो बिल्कुल क्लोज्ड, क्लोज्ड है पहली बात तो, और कर्व जैसा लग रहा है, तो इसे कहा जाता है क्लोज्ड कर्व, ठीक है। बात क्लियर होगी। हमने जब बार मैग्नेट पढ़ रहे थे तब ये भी पता था कि जहाँ पे मैग्नेटिक Field Lines क्लोज होती है, यानी नो-, पोल के साइड पे, वहाँ मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा होती है। तो सोलेनॉइड में भी सेम कहानी है कि सोलेनॉइड के जो पोल्स होते हैं वहाँ पे उसकी मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ क्या होती है, ज़्यादा होती है। ये बात क्लियर होगी। दूसरी बात, अंदर देखो, अंदर बिल्कुल स्ट्रेट Magnetic Field Lines है, बिल्कुल यूनिफॉर्म। क्या है, बिल्कुल स्ट्रेट Magnetic Field Lines अंदर। तो यहाँ अंदर जो इसकी मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ होगी वो कैसी होगी, यूनिफॉर्म होगी, मतलब सेम एट ऑल पॉइंट्स। अब क्योंकि देखो inside the magnet, inside the magnet, मेरे साथ बोलो, inside the magnet field lines की डायरेक्शन कैसी है, एक तो साउथ से नॉर्थ पोल है डायरेक्शन, और है कैसे, बिल्कुल स्ट्रेट है। ये देखो कर्व है, ये बिल्कुल स्ट्रेट है। स्ट्रेट का मतलब यूनिफॉर्म, स्ट्रेट का मतलब यूनिफॉर्म, यानी अंदर सोलेनॉइड के अंदर मैग्नेटिक, देखो पहली बात तो बाहर, बाहर सोलेनॉइड में क्या होगा, पोल्स पे, देखो बात समझो यार, मैं क्या बता रहा हूँ आपको, जैसे मैंने, आ, सर्कुलर लूप में बताया कि स्ट्रेंथ कैसे डिपेंड करती है, करंट पे डिपेंड करती है, डिस्टेंस पे, ऐसी स्ट्रेट Current Carrying Wire पे करंट पे, आ, आ, डिपेंड करती थी और डिस्टेंस पे डिपेंड करती थी। यहाँ सेम किस पे डिपेंड करेगी, पहली चीज़, पहली चीज़ देखो सिंपल रूल है। पहली चीज़ मैंने आपको जब बार मैग्नेट का पढ़ा था, बेसिक पढ़ा रहा था, तब बताया था कि Magnetic Field Lines पोल्स पे पास आ जाती हैं और वहाँ पे उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। तो सोलेनॉइड की स्ट्रेंथ कब ज़्यादा होगी, अपने पोल्स पे सोलेनॉइड की मैग्नेटिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी। इतनी बात समझ में आ गई। दूसरी बात, क्योंकि बार मैग्नेट में भी ऐसा होता है, दूसरी बात बार मैग्नेट या फिर सोलेनॉइड के अंदर, अंदर मैग्नेट के अंदर Field Lines क्या होती है, एकदम स्ट्रेट होती हैं। तो स्ट्रेट होती है, इसका मतलब यूनिफॉर्म है, मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड इसके अंदर है ना यूनिफॉर्म है, हर जगह सेम है। यूनिफॉर्म मतलब मान लो हर जगह सेम है, मतलब यहाँ कम है, बाहर देखो यार यहाँ कम होगी, जैसे जब पास आ जाएगा तो यहाँ ज़्यादा होगी, तो हम बता सकते हैं कि हाँ भाई पोल पे ज़्यादा है, बाहर जाओगे तो कम होती जाएगी। लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ सेम है, अंदर सेम मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ है, सेम यानी यूनिफॉर्म, क्योंकि लाइंस एकदम सीधी हैं, यूनिफॉर्म लाइंस है, तो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड मतलब बाहर देखा जाएगा तो पोल्स पे स्ट्रॉन्ग, बाहर बाकी जगह पे वीक, और अंदर बिल्कुल यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ, बिल्कुल यूनिफॉर्म, बिल्कुल सेम स्ट्रेंथ। यही है सोलेनॉइड में और कुछ नहीं है।
इतना क्लियर है, खत्म सोलेनॉइड, ठीक है। स्ट्रेंथ की भी बात कर ली इसकी, ठीक है। डायरेक्शन कैसी, सेम, बार मैग्नेट है, डायरेक्शन की भी टेंशन नहीं लेगी, नॉर्थ पोल से साउथ पोल, मैग्नेट के अंदर साउथ से नॉर्थ पोल, डायरेक्शन भी पता चल गई मैग्नेटिक Field Lines की, सेम चीज़ है, बस बार मैग्नेट का कंसेप्ट लगा है, बस किसी भी सोलेनॉइड के एक पोल को नॉर्थ मान लो और एक पोल को साउथ मान लो, उसकी डायरेक्शन निकाल लो। क्लियर, थर्ड पार्ट भी क्लियर, ठीक है। अब बचा लास्ट पार्ट, लास्ट पार्ट देखो सोलेनॉइड के अंदर, सोलेनॉइड के अंदर हम एक सॉफ्ट आयरन कोल्ड, अब तो मैं अच्छे से समझाता हूँ, बहुत लास्ट पार्ट है, बिल्कुल उसको ध्यान से समझना, ठीक है। जो आपकी एनसीईआरटी की बुक में एक लाइन में दे रखा है सबसे नीचे कि सोलेनॉइड के अंदर जब सॉफ्ट आयरन कोर घुसा दोगे तो Electromagnet बन जाएगा। क्या बन जाएगा? <laughs> Electromagnet बन जाएगा। बस बच्चे इतनी सी बात याद कर लेते हैं, उनको लगता है ठीक है सोलेनॉइड लिया, उसके अंदर कोई चीज़ घुसा दी जिसका नाम है सॉफ्ट आयरन कोर, वो क्या बन जाएगा फिर Electromagnet. लेकिन मैं आपको थोड़ा डिटेल में समझाना चाहता हूँ कि Electromagnet क्या होता है, ठीक है। तो डिटेल में मेरे साथ समझिए। सोलेनॉइड है ये, ठीक है, इसके अंदर क्या है, सॉफ्ट आयरन कोर है। सॉफ्ट आयरन कोर क्या चीज़ है अभी समझाऊंगा। इसके अंदर क्या है, सॉफ्ट आयरन कोर है, ठीक है। बैटरी से कनेक्ट कर दिया, ये बन गया Electromagnet. इसे क्या कहा जाता है, Electromagnet. Electromagnet क्या है, जो इलेक्ट्रिसिटी से मैग्नेट चले। बार मैग्नेट क्या है, परमानेंट मैग्नेट। मेरे साथ बोलिए, बार मैग्नेट क्या है, परमानेंट मैग्नेट। जो बार मैग्नेट है वो परमानेंट रहेगा, उसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हमेशा रहेगी। लेकिन ये क्या है, Electromagnet. ये तभी मैग्नेट बनेगा जब मैं बैटरी को ऑन करूंगा। ये तभी मैग्नेट बनेगा जब मैं बैटरी को ऑन करूंगा, तभी इसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी, तभी मैग्नेट बनेगा, ठीक है। तो सोलेनॉइड को यूज करा जाता है Electromagnet के तौर पे। मतलब हम कभी भी किसी चीज़ को, मतलब एक डिवाइस होगा हमारे पास जिसे कहा जाता है Electromagnet, जब हमें जरूरत होगी तब स्विच को ऑन कर देंगे, Electromagnet बन जाएगा, किसी भी चीज़ को खींच लेगा। जब जरूरत नहीं होगी तो बंद कर देंगे, खत्म मैग्नेट। बार मैग्नेट में यही प्रॉब्लम है कि वो हमेशा मैग्नेटिक रहता है, कहीं भी ले जाओ किसी भी चीज़ से चिपक जाएगा, परमानेंट मैग्नेट है। इसके फायदे क्या है, Electromagnet है, जब हमारी मर्जी होगी स्विच ऑन करेंगे मैग्नेट बन जाएगा, किसी भी चीज़ को अपने तरफ खींच लेगा। जब मर्जी होगी बंद कर देंगे, बंद हो जाएगा। अब बात आई ये सॉफ्ट आयरन कोर क्यों लगाया अंदर, ये सॉफ्ट आयरन कोर क्यों लगा है इसके अंदर, ठीक है। इसके बिना भी तो सोलेनॉइड एक मैग्नेट ही था भाई, इसके बिना भी तो सोलेनॉइड का भी हमने देखा ना, सोलेनॉइड की कैसे अराउंड बार मैग्नेट जैसी Field Lines बनती है। तो पहले भी तो ये मैग्नेट था, तो इसके अंदर सॉफ्ट आयरन कोर लगाने की क्या जरूरत थी। देखो दो रीजंस हैं। पहला रीज़न, पहला रीज़न बहुत सिंपल है कि जब अगर सॉफ्ट आयरन कोर नहीं लगाओगे ना तो जो सोलेनॉइड अपनी अराउंड मैग्नेटिक फील्ड बनाता है वो बहुत वीक होती है, वो किसी भी चीज़ को अपने तरफ अट्रैक्ट नहीं कर सकती, ठीक है। जो ये सिंपल वायर जो मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं ना, ये बहुत वीक होती हैं। ऐसी सोलेनॉइड भी एक वायर ही तो है, एक कॉपर का इंसुलेटेड वायर ही है, ये जो मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा वो बाकी सभी वायर की आ, मतलब उससे कंपेयर करते हुए बहुत वीक बनाता है, ठीक है। जितने भी वायर्स होते हैं, ऐसी सोलेनॉइड भी कॉपर का वायर है तो बहुत वीक बनाएगा, ठीक है, वीक बनाता है। लेकिन जैसे ही इसके अंदर कोई आयरन घुसा दो या सॉफ्ट आयरन कोर जिसका नाम है, ये जैसे ही इसके अंदर लगाते हो और इस सॉफ्ट, इस सॉफ्ट आयरन कोर पे, मतलब एक सॉफ्ट आयरन कोर हम लेते हैं और उस पर कॉपर के वायर चढ़ाते हैं, मतलब एक सॉफ्ट आयरन, आयरन लिया, एकदम सॉफ्ट आयरन कोर है, उसके ऊपर क्या करा मैंने, कॉपर की एकदम रैपिंग कर दी, ठीक है, कॉपर का वायर उस आयरन पे रैप कर दिया और बना दिया सोलेनॉइड, उसे कर दिया बैटरी से कनेक्ट, तो Electromagnet बन जाता है, ठीक है। तो ये सॉफ्ट आयरन क्या, ये सॉफ्ट आयरन कोर क्या करता है, स्ट्रेंथ को बहुत इंक्रीज कर देता है। अब जो स्ट्रेंथ है बहुत इंक्रीज हो गई है, अभी बिल्कुल परफेक्ट मैग्नेट बन गया है, ठीक है। जैसे बार मैग्नेट काम करता है ना बिल्कुल स्ट्रॉन्ग वाला, वैसे ये भी अब सॉफ्ट आयरन कोर की वजह से एकदम बार मैग्नेट जितना स्ट्रॉन्ग बन गया है, ठीक है। लेकिन इसकी यूजेस बार मैग्नेट से काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि बार मैग्नेट परमानेंट मैग्नेट है, उसकी मैग्नेटिक फील्ड हमेशा रहेगी, हमेशा वो चीज़ों को अट्रैक्ट करेगा। लेकिन ये Electromagnet है, ये जब आपकी मर्जी से अट्रैक्ट करेगा, जब बैटरी ऑन करोगे तब मैग्नेटिक फील्ड अट्रैक्ट करेगा, जब बैटरी ऑफ कर दोगे मैग्नेटिक फील्ड खत्म हो जाएगी, अट्रैक्ट करना बंद कर देगा। दूसरा क्या होता है, अब बात आई कि सॉफ्ट आयरन कोर ही क्यों घुसाया, कोई और मेटल क्यों नहीं घुसाया। तो सॉफ्ट आयरन कोर इसलिए घुसाया क्योंकि मान लो अगर हम स्टील को घुसाएंगे ना, मतलब स्टील के ऊपर स्टील को घुसाएंगे, मतलब स्टील के ऊपर अगर कॉपर को रैप करेंगे फिर बैटरी से करेंगे, तो स्टील को अगर रैप कर दिया और एक बार बैटरी ऑन कर दी तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन जनरेट होगी, ठीक है। और जब बैटरी बंद करोगे ना तो ऐसा नहीं होगा कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन हट जाएगी। स्टील के पास कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं, स्टील के पास और बाकी अदर मेटल्स के पास कुछ ऐसी प्रॉपर्टी होती हैं कि उनको अगर एक बार मैग्नेटिक फील्ड लाइन उनकी अलग जनरेट हो गई तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन हटती नहीं है, वो रही जाती है, परमानेंट मैग्नेट ही बन जाएगा फिर ये। इसीलिए स्टील को हम यूज़ नहीं करते हैं और सॉफ्ट आयरन कोर को यूज़ करते हैं, क्योंकि सॉफ्ट आयरन कोर को जब मर्जी, जब बैटरी ऑन करोगे तब ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन जनरेट करेगा और जब बंद कर दोगे बैटरी तब नहीं करेगा। तो ये था Electromagnet जो आपके एनसीईआरटी बुक में बिल्कुल एक लाइन में निपटा है, उसका इतना बड़ा एक्सप्लेनेशन है। तो अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक क्लियर होगा तो जो एग्जाम में चीज़ आती है कि difference between permanent magnet and electromagnet, ये आपकी स्क्रीन में आ जाएगा, इसको पॉज करें अपने नोट्स में लिखें, ठीक है। ये यूज़ हैं कि भैया क्यों Electromagnet ज़्यादा अच्छा है। पहला सबसे मेन रीज़न तो मैंने बता ही दिया, क्योंकि जो परमानेंट मैग्नेट है, परमानेंट मैग्नेट का एग्जांपल बार मैग्नेट, वो क्या है, हमेशा उसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड रहती है, हमेशा वो चीज़ों को अट्रैक्ट करते रहता है। Electromagnet हमके, हमारे मन के मुताबिक चलेगा भैया, जब चाहेंगे बैटरी ऑन करेंगे मैग्नेट बन जाएगा, जैसे ही बैटरी ऑफ करेंगे मैग्नेट नहीं बनेगा, हमारे मन के अकॉर्डिंग चलेगा। ये सबसे बड़ा यूज़ है।
सबसे बड़ा एडवांटेज है Electromagnet का बार मैग्नेट के ऊपर, ठीक है। बस ख़त्म आज का लेक्चर, इतनी बात करनी थी। तीन पार्ट समझाए, Electromagnet के बारे में समझाया, लास्ट में एडवांटेज डिसएडवांटेज भी दे दिया, बोर्ड में कभी-कभी पूछ लेता है। तो जो आपकी एनसीईआरटी बुक में एक लाइन में आपको समझा रखा है, आप भी खुश होकर आके बढ़ जाते हो, ऐसा नहीं होता। इसलिए एनसीईआरटी पे से मेरा तो ऐसा मानना है कि एनसीईआरटी में फिजिक्स में खासकर और, अ, फिजिक्स में ही खासकर खाली एनसीईआरटी के बैक एक्सरसाइज और एग्जाम्पल्स करने चाहिए, ठीक है, क्वेश्चंस करने चाहिए, उसकी ज़्यादा थ्योरी नहीं पढ़नी चाहिए। पहली बात तो उसकी थ्योरी बड़ी बेकार लिखी है, दूसरी बात कम, कोई भी अगर चीज़ समझाइए तो उसको बड़े कम शब्दों में समझाइए, बच्चों उतना रिलेट नहीं कर पाते, उतना समझ नहीं पाते, ठीक है। केमिस्ट्री में तो बहुत बढ़िया, केमिस्ट्री में तो NCERT is the bible, chemistry में सारी थ्योरी का एकदम याद कर लीजिए, ठीक है। ये चीज़ें मैं काफ़ी बार बता भी चुका हूँ। तो आज इतना ही, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे और नया टॉपिक लेके, ठीक है। दो लेक्चर खत्म हुए हैं, मैं चाहता हूँ कि आप ये दो ले-, दोनों लेक्चर की थ्योरी आराम से पढ़ें, नोट्स बनाएं और नोट्स को रिवाइज करते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, हंसते हंसते फिर से जा रहे हैं। Stay tuned, stay connected with me, bye.